Hello viewers, welcome to my channel ANGEL GABRIEL TAROTS and this video I've made for Faizal and Jannat. So so, uh, इनका मैं ऑलरेडी वैसे तो मैं देख चुकी हूँ लेकिन फिर भी फैंस जो है वो जानना चाह रहे हैं कि एक बार फिर से मैं इनका चेक करूँ कि प्रेजेंट में सिचुएशन कैसी है और फ्यूचर में एक बार जानना चाह रहे हैं क्योंकि उसमें जो मैसेजेस आए थे डिवाइन एनर्जीज थे से वो तो थे ही। वो तो है ही हैं जो है मैसेजेस जो देना चाह रही है डिवाइन एनर्जीज लेकिन अब आज के सेशन में या तो वो मैं देखूँगी कि वही सेम मैसेजेस ये देना चाह रहे हैं या कुछ और है, क्योंकि प्रेजेंट सिचुएशन में उनका कुछ ठीक नहीं दिखा रहा था, लेकिन हाँ थर्ड पर्सन की एंट्री थी, प्लस फ्यूचर में उनका अच्छा दिखा रहा था कि दोनों के रिश्ते फ्यूचर में जाके संभल जाएँगे। मैं इस वक्त प्रेजेंट सिचुएशन को एक बार ज़रूर देखना चाहूँगी। मेरे आसपास जो कोई भी डिवाइन एनर्जीज़ हैं, पॉजिटिव एनर्जीज़ हैं, प्लीज़ मुझे बताएँ कि Faizal aur Jannat दोनों ही बहुत ही खूबसूरत जोड़ी हैं। बहुत सारे फैंस जानना चाह रहे हैं कि प्रेजेंट में इन दोनों की रिश्ता जो है वो कैसा रहेगा। यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि प्रेजेंट में सिचुएशन में फिर से सेपरेशन का कार्ड इसमें आ रहा है, या तो कुछ आ, कुछ चल रहा है और कुछ है, जैसे होता है ना कि व्यक्ति जो है वो दूर दूर रहना, हो सकता है कि एक दूसरे के अभी जो है ये बहुत ज़्यादा कांटेक्ट में रिश्ता होते उसे नज़र नहीं आ रहा है, और जैसे होता है ना किसी परेशानी से ये गुज़र रहे हैं और चाहते हैं कि इन दोनों की परेशानियां दूर हो जाएं, मतलब जितने पुराने इश्यूज़ या प्रॉब्लम्स हैं उन सबसे ये बाहर निकल आएँ, ये एक इन दोनों की एक इच्छा भी दिखती है। लेकिन किसी रीज़न की वजह से, मेजर रीज़न है ये, कोई माइनर रीज़न की वजह से नहीं, कोई मेजर रीज़न है उसके वजह से यहाँ पे मैसेज है कि ये दोनों एक दूसरे से नो कांटेक्ट की जोन में हैं। That means कि सेपरेशन का कार्ड है, कहीं ना कहीं जो है मन में बहुत आ रहा है कि थोड़ी देर दूर ही रहें और थोड़ा सा दूरी बना के रखें, ये इनके रिश्ते में बहुत साफ नज़र आ रहा है। फिर से वही मैसेजेस हैं जो उस वक्त आ रहे थे कि सेपरेशन का इसमें आ रहा है मैसेज, इसमें प्रेजेंटली सिचुएशन अगेन यही चीज़ दिखा रहा है इसमें। और यहाँ पे दोनों जने जो हैं यहाँ नज़र आता है कि किस्मत आजमाने की बहुत कोशिश कर रहे हैं। जैसे होता है ना व्यक्ति स्ट्रगल बहुत करता है अपनी किस्मत आजमाने के लिए, प्रोफेशनली एक एक मुकाम तक पहुंचने के लिए उसको अपना डोमिनेंट नेचर बहुत ज़्यादा दिखाना पड़ता है। तो डोमिनेटिंग नेचर जो है दिखता है इनके उसमें रिलेशनशिप में। लेकिन बाद में इनका यहाँ पे इसमें कुछ इसमें ये भी नज़र आ रहा है कि लोग गॉसिपिंग बहुत कर रहे हैं। ये जो इनके साथ हो रहा है इसमें ये दिखता है कि आ, लोग गॉसिपिंग कर रहे हैं नो डाउट मतलब सामने के कुछ कहते हैं पीठ पीछे कुछ कहते हैं गॉसिपिंग करना किसी के बारे में जैसे होता है ना पंचायत करना बातें करना तरह तरह की बातें करना। तो इनके सामने ये चीज़ सिचुएशन रहेगी। रिश्ता बहुत ज़्यादा ना अप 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 एंड डाउन्स बहुत हैं। बहुत स्ट्रॉन्ग नहीं दिख रहा कॉन्फिडेंस की कमी है रिश्ते में। एंजल एंजलिक जो ब्लेसिंग्स हैं वो भी कम दिख रही हैं। तो मुझे नहीं लगता कि प्रेजेंट की सिचुएशन अभी भी कुछ ठीक नहीं दिखा रहा। पिछले उसमें में भी जहाँ तक मुझे याद है डेथ का कार्ड आया था जो कि पेनफुल सेपरेशन का दिखा रहा था। इस वक्त ये दोनों दूर ही दूर हैं सेपरेशन का अगेन इसे मैसेज है। मैं इसमें फ्यूचर में एक बार चेक करूँगी कि फ्यूचर में भी यही सिचुएशन रहेगी क्या। मेरे आसपास जो कोई भी डिवाइन एनर्जीज हैं पॉजिटिव एनर्जी भी मुझे बताएँ कि Faizal और जन्नत के फ्यूचर में कैसे रिश्ते रहेंगे, फ्यूचर में जाके ये जोड़ी रह पाएगी, मैं मैसेजेस के थ्रू जानना चाहूँगी। फ्यूचर की अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो जैसे कि मैंने बोला कि अप एंड डाउन्स हैं नो डाउट इसमें कोई शक नहीं है कि अप एंड डाउन्स बहुत हैं इनके रिश्ते में। फ्यूचर में भी यहाँ दिख रहा है कि कुछ आ, दिनों बाद मैं बहुत आगे तक नहीं इसमें देख पा रही हूँ लेकिन हाँ कुछ दिनों बाद जो है या कुछ महीनों बाद जो है या आप कह लीजिए एक दो महीनों बाद आप कह लीजिए इसमें ये मैसेज आ रहा है कि ये कभी भी हो सकता है इनके साथ इनके रिश्ते में कि कौन इसमें एक होता है ना कि रिश्ते में इस वक्त प्रोफेशनल लाइफ थोड़ी सी हावी हो रही है। आ, दोनों चाहते हैं कि हम अपने काम के लिए जाने जाएं, बहुत ज़्यादा पब्लिकली जाने जाएं, ये चीज़ है और जाने भी जाएंगे, इनको लव और फेम बहुत मिलेगा, फ़ैन से बहुत इनको लव और फेम मिलेगा। अपनी बुद्धिमत्ता का ही पूरा इंटेलिजेंस का इस्तेमाल करेंगे रिश्ते निभाने के लिए एक दूसरे के साथ। इनका कोई तीसरा जना अगेन यहाँ फ़ायदा उठा रहा है इन, इन दोनों के ही जो जो रिश्ता है जॉली नेचर है, ख़ास तौर से जो जन्नत है उनका जो जॉली नेचर है वो कहीं ना कहीं जो है इनके लिए नुकसानदेह ना हो। ये किसी थर्ड पर्सन को जैसे होता है ना कि फ्रेंडली होकर के किसी, किसी के ऊपर जैसे रहम खा के कि अरे आओ ना चले थोड़ा सा कोई बात नहीं हम दोनों ही तो हैं, तो कहीं ना कहीं लापरवाही हो सकती है। तो अपने जॉली नेचर को ये थोड़ा सा कंट्रोल इनको करना चाहिए क्योंकि थर्ड पर्सन की एंट्री अगेन यहाँ दिख रही है, लापरवाही हो सकती है और इनके फ़ायदा उठा सकता है कोई जना इनके जॉली नेचर का। ये इमोशनल रहेंगी उसके बाद जब इनको पता चलेगा कि ये ये चीज़ हो गई है तो ये बहुत इमोशनल रहेंगी और कोई जना यही यही जो मेन जो ये जो है ये जो कोई भी है ये इनको बाद में परेशान करेगा। कोई मेन अथॉरिटी दिखती है, ये कोई चमचा है जो इन दोनों के बीच में आ रहा है और जो उसका मालिक है वो ये है।
That means कि कोई जना ऐसा है जो अच्छे पद पे है, लेवल उसका हाई है, सीनियर उसके पोजीशन पे है, वहीं जहाँ दोनों ये काम कर रहे हैं उसी फील्ड में, वो अपने चमचों के थ्रू इन दोनों के बीच में क्या चल रहा है वो एक बार यहाँ पता लगाने की पूरी कोशिश कर रहा है और जन्नत के थ्रू जो है कैचअप करने की कोशिश कर रहा है कि वहाँ से पता चल जाए, क्योंकि जन्नत बहुत जॉली नेचर की है, अच्छे नेचर की है, इसमें दिख भी रहा है। तो उसकी वजह से रिश्ते में परेशानियाँ आ सकती हैं। कोई जना इनको चाहेगा कि इन दोनों का रिश्ता ना रहे और रास्ते से अपना काम निकाल लेगा वो। इसमें यहाँ मैसेज, जिसकी वजह से ये दोनों ही रिश्ते में परेशानी क्रिएट हो सकती है, इसमें ये मैसेज है। मैं इसमें और आगे देख लेती हूँ कि वो सफल हो पाएगा जो कोई भी है। मेरे आसपास जो कोई भी डिवाइन एनर्जीज हैं, पॉजिटिव एनर्जी भी मुझे बताएं कि जन्नत और फैज़ल, इस इन दोनों के रिश्ते और इसके आगे फ्यूचर में मैं जानना चाहूँगी किस तरह के रहेंगे, आगे जोड़ी संभल पाएगी कि नहीं। सारे कार्ड्स पॉजिटिव हैं। अगेन वही रीडिंग्स में आ रहा है कि जन्नत और ज़ुबैर, जन्नत ज़ुबैर और ये फैज़ल, ये ये दोनों का मैं आपको नेचर बता देती हूँ, इनकी नेचर की वजह से ही इन दोनों का रिश्ता बच जाएगा। फ्यूचर में जा कर के इन दोनों को आ, समझ में आएगा कि यस, कि चीज़ें हमारी जो हैं वो आ, ये चीज़ें क्रिएट हुई हैं नो डाउट, लेकिन जन्नत को स्पेशली समझ में आ जाएगा, क्योंकि देखिए जन्नत का नेचर बहुत ही लव और केयरिंग है, बहुत ज़्यादा, और चाहती भी हैं कि वो रिश्ते में रहें फैज़ल के साथ। और फैज़ल बहुत मैच्योर हैं, काफ़ी मैच्योरिटी है उनके में, और जन्नत भी यहाँ पे दिखता है कि मैच्योरिटी नेचर उनका भी दिखा रहा है। तो चीज़ों को हैंडल करेंगे ये लोग, रिश्ते में विन करेंगे, मेहनत करके अपना रिश्ता निभाएंगे, चाहे जो हो जाए। और यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि दोनों ही यहाँ पे मैसेज आ रहे हैं, दो कार्ड्स, मतलब बहुत पावरफुल रिलेशनशिप दिखता है इन दोनों का कि अपने रिश्ते को ये मुकाम तक पहुँचा पाएंगे, नो डाउट जीतेंगे। हो सकता है कि शादी तक बात पहुँचे। अब यहाँ तक मैं इसको थोड़ा सा इसमें देखूंगी कि ये बीच में ये हालांकि इनको पता तो चल ही जाएगा, क्योंकि इसमें मैसेज आ रहा है कि वैसे तो ये देखना कोई बहुत ज़रूरी नहीं है कि इन दोनों के बीच में ये रिश्ते जो ये बीच में ख़राब हो रहे हैं, जो कौन है जो फ़ायदा उठाने की कोशिश करेगा इन दोनों का, लेकिन हाँ, इसमें कोई फ़ायदा नहीं है देखने का। लेकिन ये एक अच्छी चीज़ है कि ये दोनों रिश्ता संभाल ले जाएँगे, इसमें कोई डाउट नहीं है। सारे कार्ड्स पॉजिटिव हैं, अच्छे हैं, विनिंग सिचुएशन में हैं, हार्ड वर्किंग हैं, अपना रिश्ता हार्ड वर्क करके देखिए रिस्पॉन्सिबल पर्सन कैसा होता है, किसी भी तरीके से मैनेज करके अपना रिश्ता निभाएगा। और इन दोनों की मैच्योरिटी दिख रही है। ये भी नहीं कि कोई जना, देखिए जब दोनों बंदों में, दोनों कपल्स में, जब मेल और फीमेल दोनों में अगर मैच्योरिटी होती है तो थर्ड पर्सन कुछ कर नहीं पाता है। जहाँ किसी के, किसी ने कान भरे और ज़रा सा कुछ हुआ और अगले जने पे अपने पार्टनर पे जहाँ चिल्लाना शुरू किया, फिर वो रिश्ता निभता नहीं है। तो इस तरह की चीज़ तो इसमें दिख ही नहीं रही है कहीं, कुछ भी ऐसा नेगेटिव नहीं दिखता है इन दोनों के में। या बल्कि यहाँ तो आखिरी में तो यहाँ हैप्पी न्यूज़ का कार्ड आया हुआ है, हैप्पी मोमेंट्स का, ये लोग एंजॉय करेंगे आगे फ्यूचर में, they will enjoy no doubt. मैं एक बार फिर भी इनका देख लेती हूँ कि आ, ये बीच में जो ये परेशानी है, एक बार मैं इसमें देखूँगी कि क्या मैसेज है। मेरे आसपास जो कोई डिवाइन एनर्जीज हैं, पॉजिटिव एनर्जी, मुझे बताएँ कि जन्नत और फैज़ल के बीच में ये थर्ड पर्सन कैसा है, कौन है ये, ताकि पहचाना जा सके। थर्ड पर्सन ये जो बीच में दिख रहा है, कुछ ही दिन रहेगा, कुछ ही महीने रहेगा ये, फिर ये चला जाएगा बाद में, जो कोई भी है, मुझे नहीं मालूम कौन है, मेल है फीमेल है, कोई होगा। Let's see what are the messages. No doubt ये कोई मेल पर्सन है, ये कोई मेल पर्सन है जो प्रॉब्लम क्रिएट करेगा बीच में इन दोनों के, और ये फॉल्स पर्सन है, बहुत झूठ बोलता है ये। मतलब आप समझ लीजिए कि जन्नत को जो है ये कहीं ना कहीं जो है बेवकूफ़ भी बनाने की कोशिश की, जैसे कि मैंने बताया था ना, जो मैंने अभी आपको मैं रीडिंग्स में भी बता ही रही थी कि ये व्यक्ति ऐसा है कि जन्नत का फ़ायदा उठाने की कोशिश करेगा, और जन्नत एक बार पीछे पलट के ज़रूर देखें ये व्यक्ति कैसा है, इसका बैकग्राउंड क्या है, इसका कैसा है, इसका नेचर है, बिहेवियर है। अगर ये देख लेंगी ना एक बार पलट के, तो फिर इनको पूरी असलियत सामने आ जाएगी जन्नत के सामने। ये कोई मेल पर्सन है और ये मेन मेल पर्सन है, और ये बहुत, आप ये कह सकते हैं कि बहुत बुढ़ा भी नहीं है, बहुत अधेड़ उम्र का भी, आ, मतलब समझ लीजिए कि कोई बहुत लड़का टाइप का भी नहीं है। ये कोई ऐसा पर्सन, या एंजल्स मैसेज कर रहे हैं कि ये ऐसा पर्सन है जो कि आप समझ लीजिए कि थर्टी सिक्स फोर्टी तक का होगा, फोर्टी फाइव के नीचे का होगा, फोर्टी के आसपास, thirty six thirty seven के ऊपर ये इसकी एज लगभग दिखती है इस तरह के बंदे की। और ये काफ़ी स्मार्ट है, हैंडसम है, और ये काफ़ी मतलब अथॉरिट अथॉरिटी वाला पर्सन मतलब जिसका सूर्य अच्छा होगा कॉन्फिडेंस है इसके अंदर और किसी सीनियर उस पर लेवल पे है, जैसे कि उसमें कार्ड बना दी, इसमें भी यही मैसेज आ रहा है सेम है। तो ये लगभग वही है और ये फॉल्स पर्सन है, इसमें कोई डाउट नहीं है। एक बार एक बार पीछे पलट के देख लेंगी जन्नत एक बार चेकआउट कर लेंगी तो इस पर्सन पे, जैसे होता है ना चेक लगाना, एक बार घूम फिर के होता है ना व्यक्ति चेक करता है एक बार कि ये व्यक्ति पे भी एक बार हमें शक करना चाहिए। तो बिल्कुल करें एज अ लेडी उनको वो तो ऐसा कर ही सकती हैं एज अ लेडी कर सकती हैं, क्योंकि हर एक लेडी का ये हक होता है कि हर मेल पर्सन को वो एक बार चेक ज़रूर करे और बिल्कुल करे, क्योंकि एक लेडी की सेफ्टी ज़्यादा ज़रूरी है। तो जन्नत जो है एक बार एक बार इस मेल पर्सन को चेक कर लेंगे तो अपने आप ही सब चीज़ें वो फैज़ल से बात कर लेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। इसका यहाँ पे ये भी मैसेज आ रहा है कि ये जो है इसके में इसका जहाँ तक इसे मैं, मैं समझ पा रही हूँ इसके में इसको इसका बचपना बहुत है। इसके में बचपना है बहुत बचपना है और आ, किसी भी तरीके से अपनी किस्मत को अच्छा बनाने में लगा रहता है। जैसे होता है ना कुछ कुछ होते हैं डोमिनेटिंग नेचर के लोग कि कुछ भी हो जाएगा अपनी अपना बस सब कुछ अच्छा अच्छा हो जाए दूसरा जाए भाड़ में। तो ये इनका ये नेचर दिखा रहा है कि बचपना बहुत है इस व्यक्ति में और बचपने में ही ये जो है हरकत कर रहा है इन दोनों के बीच में। तो ज़ाहिर सी बात है जिस व्यक्ति में मैच्योरिटी नहीं है तो वो ज़्यादा दिन तो टिकेगा नहीं रिश्ते में इन दोनों के बीच में। तो और क्योंकि क्यों नहीं टिकेगा? क्योंकि इसके में बचपना है, लेकिन जन्नत और फैज़ल में मैच्योरिटी है, वो इसको हैंडल कर ले जाएँगे। बहुत बहुत क्लियर मैसेज है आप लोग के सामने है। तो I think the message is very clear. इसमें मुझे नहीं लगता कोई ऐसी खतरे वाली बात है, दोनों का रिश्ता बीच में थोड़ा सा चल रहा है प्रेजेंटली, लेकिन उस सब चीज़ों से ये बाहर निकल आएँगे। कुछ ही महीनों बाद आप देखिएगा, कभी भी हो सकता है ये चीज़ कि ये दोनों उस प्रॉब्लम से बाहर निकल आएँगे। कोई इसमें कोई ऐसी दिक्कत नहीं है। ये कोई मेल पर्सन है, इससे इनको बचना चाहिए। I think the message is very clear. Thank you so much, thank you so much.